हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। Benjamin Netanyahu का आउटसाइड Israel कुछ इस तरीके से इमेज है कि ये काफ़ी टफ और स्ट्रॉन्ग लीडर हैं और Israel अपने बहुत ही टफ दौर से गुजर रहा है और Israel को इस वक्त Benjamin Netanyahu जैसे ही स्ट्रॉन्ग और टफ लीडर्स की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप वहीं Benjamin Netanyahu के बारे में Israel में देखेंगे तो बीते कुछ सालों में इनके खिलाफ काफ़ी बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट हुए हैं। सात अक्टूबर 2023 के पहले भी जब Hamas ने अटैक किया था उस वक्त भी Benjamin Netanyahu के खिलाफ काफी बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट हो रहे थे और दोबारा से Benjamin Netanyahu के खिलाफ प्रोटेस्ट बढ़ गए हैं। बहुत सारे एक्सपर्ट्स ये भी कह रहे हैं कि Israel और Hamas के बीच में जो लगभग छह महीने से जो वॉर लाइक सिचुएशन है या इनफैक्ट वॉर है, ये भी Benjamin Netanyahu का एक प्लान का हिस्सा है, जहां पे ये हाइपर नेशनलिज्म का जो एजेंडा होता है या जो कंसेप्ट होता है उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। इन अ वे ये इस तरीके से दिखा रहे हैं कि Israel अपने बहुत ही टफ दौर से गुजर रहा है और सभी इजरायलीज को इनको सपोर्ट करना चाहिए। ये सब आइडियाज या टेक्निक तभी इस्तेमाल होता है या किया जाता है जब लीडर्स अपने ही देश में काफी अनपॉपुलर हो जाते हैं। आज इस वीडियो में हम कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से समझेंगे कि एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं Benjamin Netanyahu के बारे में और ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं Israel में, कॉमन इजरायलीज क्या कह रहे हैं Benjamin Netanyahu के बारे में। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। किसी भी देश के लिए बाहरी ताकतों से लड़ना आसान होता है एज कंपेयर टू जब उसी देश के लोग सरकार के खिलाफ सड़क पे उतर जाएं। ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है जहां पे जो कॉमन इजरायलीज हैं वो बढ़ चढ़कर Benjamin Netanyahu के खिलाफ प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिए हैं और ये प्रोटेस्ट भी उन सब एरियाज में किया जा रहा है जो कि Israel का एक मेन एरियाज में जिनका काउंट होता है, क्योंकि वो सब मेन एरियाज हैं होते हैं तो वहां पे मीडिया कवरेज भी काफी मिलता है। तो इन अ वे हम कह सकते हैं कि इन लोगों के द्वारा जो प्रोटेस्ट किया जा रहा है वो बहुत ही वेल प्रिपेयर्ड और वेल प्लान्ड तरीके से किया जा रहा है। सात अक्टूबर 2023 को Hamas ने Israel पे अटैक किया जिसमें लगभग कुछ 1200 कॉमन सिविलियंस मारे गए और कुछ 250 के आसपास बंदी बना के Hamas अपने साथ लेके चले गए। उसमें से ये कहा जा रहा है कि कुछ 150 जो hostages थे, बंधक थे, उनको छोड़ दिया गया है, लेकिन अभी भी कुछ 100 से लेके 120, 130 जो hostages हैं वो अभी भी Hamas के कब्जे में हैं। अब वैसे लोग जो अभी भी Hamas के कब्जे में हैं उनके फैमिलीज काफी परेशान हैं और वो ये चाहते हैं Benjamin Netanyahu से कि जो नेगोशिएशन का प्रोसेस है उसको जल्दी किया जाए ताकि जो भी लोग Hamas के कब्जे में हैं उनको जल्द से जल्द छोड़ा जाए। अब इस फोटो को देखे किसी को भी समझ में आ सकता है कि किस तरीके से जो कॉमन इजरायलीज हैं वो अपने सरकार के खिलाफ बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। कुछ ऐसा ही प्रोटेस्ट 2023 के मार्च अप्रैल के महीने में भी किया गया था, जहां पे Benjamin Netanyahu के द्वारा Israel के जो सुप्रीम कोर्ट है उसके जो जजेस होते हैं उसका अपॉइंटमेंट सरकार करते हैं। कहने का मतलब है कि इजरायली गवर्नमेंट डायरेक्टली अपने हिसाब से सुप्रीम कोर्ट के जजेस को अपॉइंट करते हैं और इनकेस ऐसा कोई भी फैसला सुनाया जाता जो सरकार के खिलाफ में होता वो ऑटोमेटिकली नल एंड वॉइड हो जाता। इन सब चीजों को देखते हुए भी बहुत बड़े पैमाने पे लोग सड़क पे उतर गए थे और बहुत ही खुले तरीके से प्रोटेस्ट कर रहे थे, जैसा कि आप नॉर्मली इस फोटो में भी देख सकते हैं। अब क्योंकि जो पुलिस होते हैं उन्हें अपनी सरकार की सुननी होती है, तो जो भी पुलिस को इंस्ट्रक्शंस दिए गए होंगे कि जो भी लोग प्रोटेस्ट करने के लिए आ रहे हैं उनको उस प्रोटेस्ट साइट से भगाया जाए, तो नॉर्मली जैसा होता है कि वाटर कैनन्स वगैरह का इस्तेमाल होता है, थोड़े बहुत लाठी चार्ज वगैरह भी होते हैं, तो यहाँ पे भी कुछ वैसा ही देखा जा रहा है। इस पूरे प्रोटेस्ट में दो चीज देखा जा रहा है। एक तो सबसे पहला, लोग ये चाहते हैं कि Benjamin Netanyahu अपने पोस्ट से रिजाइन दे, और दूसरा ये देखा जा रहा है कि जल्द से जल्द चुनाव हो ताकि नया सरकार का फॉर्मेशन किया जाए। इसी में लगभग ऐसा देखा जा रहा है कि बहुत सारे ऐसे लोग भी अब सड़क पे उतर गए हैं जो अपने टाइम पे काफी हाई रैंकिंग पोजीशंस संभाल रहे थे Israel के गवर्नमेंट में। ये अभी जो आपको दिख रहे हैं अपने स्क्रीन पे, ये किसी टाइम पे Israel डिफेंस फोर्सेस का इंटेलिजेंस विंग में थे। तो जब इतने रिस्पॉन्सिबल लोग जब सड़क पे उतरते हैं और प्रोटेस्ट करते हैं और और जब वो डिमांड करते हैं कि सरकार को रिजाइन देना चाहिए, तो कहीं ना कहीं जो गुस्सा है कॉमन सिविलियंस में उसका अंदाजा लगाया जा सकता है। इनका नाम है अमोस मालका। इनके द्वारा साफ-साफ ये एलिगेशन लगाया जा रहा है कि Benjamin Netanyahu ने जो hostages या जो बंधक Hamas के पास है उनको छोड़ दिए हैं और जो नेगोशिएशन का प्रोसेस है वो उस तरीके से नहीं कर रहे हैं जिस तरीके से उनको करना चाहिए, और वो इस वॉर को और भी लंबा वो खींचते हुए जा रहे हैं। क्योंकि ये Israel के इंटेलिजेंस विंग में थे तो कहीं ना कहीं इनके पास जो इंफॉर्मेशन जानकारी होगा वो कहीं ना कहीं जो कॉमन सिविलियंस है उनसे ज्यादा ही होगा। इसी इंटरव्यू में वो ये कहते हैं कि जो गैप है नेगोशिएशन का Israel और Hamas के बीच में वो बहुत ही छोटा है। कहने का मतलब है कि नेगोशिएशन, बातचीत, शांति लाई जा सकती है, लेकिन सरकार किसी भी तरीके से उस शांति को लाना नहीं चाहते हैं। और 7 अक्टूबर को जो हुआ उसके पीछे कहीं ना कहीं इनके हिसाब से सरकार का ही गलती है, यानी कि Benjamin Netanyahu और उनके गवर्नमेंट का ही गलती है। इनका नाम चक शुमर है और ये 14 मार्च 2024 को यानी कि इसी महीने ये कहते हैं, और इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये काफी क्लोज हुआ करते थे या आज भी होंगे Benjamin Netanyahu का, लेकिन ये यूएस के सेनेट में, यूएस का सेनेट मतलब क्या होता है, जैसे कि भारत में राज्यसभा होता है अपर हाउस, वैसे ही यूएस में सेनेट होता है अपर हाउस, तो उसके ये मेंबर हैं। और बाय the way ये काफी रिस्पॉन्सिबल और ये हाईएस्ट रैंकिंग जो है यूएस के सेनेट में, और इनके द्वारा बहुत ही साफ स्पष्ट शब्दों में ये कहा जाता है कि the Netanyahu coalition no longer fits the needs of the Israel. और जब इतने हाई रैंकिंग ऑफिशियल या पॉलिटिशियन जब कुछ कहते हैं पब्लिक में आके, तो उस चीज के बारे में ये माना जाता है कि ये लोग काफी वेल कैलकुलेटेड तरीके से सोच के प्लान तरीके से आए होंगे, तब जाके ये लोग पब्लिक में बोले होंगे। जैसे कि नॉर्मली क्या होता है कि आम जनता कभी भी कुछ भी बोल देते हैं, लेकिन जो रिस्पॉन्सिबल लोग होते हैं वो बहुत सोच समझ के बोलते हैं। और जब इनका स्टेटमेंट पब्लिक डोमेन में आया तो उसके बाद Benjamin Netanyahu का भी रिस्पॉन्स आता है, जहां पे वो ये कहते हैं the people of Israel will choose when they will have election and whom they will elect. तो कहने का मतलब है कि अगर कोई भी लीडर इलेक्शन के थ्रू आया है और उसे अगर ये लगता है कि वो काफी फेमस और पॉपुलर है, तो उस लीडर को कभी भी चुनाव से दूर नहीं भागना चाहिए। चुनाव से दूर वही भागता है जिसको ये पता होता है कि कहीं ना कहीं उसका जो बेस है वो कमजोर हो रहा है। क्योंकि चक शुमर यूएस के सेनेट के हाईएस्ट रैंकिंग जो पॉलिटिशियन या मेंबर हैं, तो इनके स्टेटमेंट को काफी बढ़ चढ़कर छापा गया। और ऐसे बहुत सारे अमेरिकन लीडर हैं जिनको ये लग रहा है कि Israel को जल्द से जल्द इस वॉर को रोकना चाहिए और जो शांति है वो किस तरीके से लाया जाए उसके बारे में बात करना चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ा जो फंडिंग है या जो सपोर्ट है वो यूएस दे रहा है Israel को। तो अगर Benjamin Netanyahu इस वॉर को खींच रहे हैं तो इसके पीछे कहीं ना कहीं जो बाइडन भी बहुत बड़े रिस्पॉन्सिबल आदमी है, या यूं कह ले कि यूएस भी इस वॉर के पीछे है, और जितना रिस्पॉन्सिबिलिटी Israel का बनता है उतना ही रिस्पॉन्सिबिलिटी यूएसए का भी बनता है। यूनाइटेड नेशन के बहुत सारे ऐसे स्टेटमेंट्स आए हैं अब तक जो बता रहा है कि जो Gaza में जो हाल है वो बहुत ही बुरा हो चुका है और इस वॉर को रोकना बहुत ही इंपॉर्टेंट। और अगर इस टेंशन को समय रहते हुए ना रोका गया तो कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा है कि जो सिचुएशन है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.